सावन के चौथे सोमवार को बाबा विश्वनात के दर्बार में भक्तों का उम्डा हुजूम देखने लायक है। काशी विश्वनात के दर्शन के लिए दो किलोमीटर लंबी कतार लग गई है और मंदिर के चारों और कावणियों की चहल पहल से पूरा इलाका सज गया है। बोल बम और हर हर महादेव के जैगोश के बीच शिवभक्त सुभा से ही बाबा का जलाभिशेक कर रही है। यह श्रद्धा और भक्ती का सिलसिला देर रात तक जारी रहेगा। काशी विश्वनात मंदिर में भक्तों का स्वागत भव्य रेट कार्पेट पर किया जा रहा है और उन पर फूलों की बारिश हो रही है। मंदिर के मुख्यकार्यपालक अधिकारी, विश्वभूशन मिश्रके अनुसार, श्रद्धानुओं की सुविधा और सुगम दर्शन का पूरा ध्यान रखा जा रहा है। भक्त भी मंदिर प्रशासन की व्यवस्थाओं से संतुष्ट नजर आ रही है। रंजु कुमारी ने कहा कि लाइन में लगने के बाद भी बाबा विश्वनात का दर्शन आराम से हुआ और व्यवस्थाएं भी बहुत अच्छी थी। अनुमान है कि इस चौथे सोमवार को करीब 3 लाग से अधिक श्रधालू काशी विश्वनात मंदिर में दर्शन और जलाभिशेक करेंगे। रविवार को भी 2 लाग से ज्यादा भक्ता आये थे और पिछले सोमवार को भी यही संख्या देखने को मिली थी। आज के इस पवित्र दिन पर काशी विश्वनात का रुदराक्ष श्रिंगार किया जाएगा। श्रिंगार आरती के दौरान लाखो रुदराक्ष के दानों से बाबा विश्वनात का अद्भुत श्रिंगार होगा। इसके लिए सारी तयारियां पूरी हो चुकी है। श्रिंगार के बाद भक्त बाबा के इस अलोकिक स्वरूप का दर्शन करके दिव्य अनुभव प्राप्त करेंगे। लोकल 18 के लिए वारानसी से अभिशेक जैसवाल की रिपोर्ट।